गर्मियों के मौसम में कुछ ठंडा ठंडा खाने पीने को मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ ऐसा जिससे आप घर पे ही पॉप्सिकल्स, जूस वगैरह बना सकते हो। तो आज हम बनाएँगे एक सिरप जो एक फ्रूट से बनने वाला है और वो बहुत ही हेल्दी होता है। तो आज हम अनार से एक सिरप बनाएँगे जिसे आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक अनार और यहाँ पे मेरे पास पहले से ही थोड़े अनार के दाने पड़े हुए थे तो मैंने वो भी ले लिए हैं। तो चलिए सबसे पहले हमें काम करना है अनार के दाने निकालने का। ये काम थोड़ा सा हार्ड होता है, किसी किसी को पता नहीं होता है कि अनार के दाने कैसे निकालने हैं, इसे इजीली कैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए आज वो भी सीख लेते हैं। तो अनार को सबसे पहले बीच में से इस तरह हाफ कट कर लेना है और एक पार्ट में इस तरह मैंने जिस तरह इसमें कट लगाए हैं, जो वाइट पोर्शन होता है उसमें हमें कट लगा लेना है। और इस तरह इसे हम पीछे से थपथपाएंगे तो अनार के दाने निकलने लगेंगे। कभी-कभी अनार के दाने इस तरह भी नहीं निकलते हैं तो आप हाथ से भी इसे निकाल सकते हो, लेकिन आप अगर ये प्रोसेस कर लोगे तो अनार के दाने फटाफट से इजीली निकल जाएंगे। तो ये देखिए सारे दाने मैंने फटाफट से निकाल लिए हैं। चलिए अब करते हैं आगे की प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक छोटा सा बोल और उसके अंदर मैंने डाल दिए हैं दो चम्मच भर के चिया सीड्स। अब थोड़ा सा पानी डाल के इसे भीगने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि चिया सीड्स को भीगने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसे पहले से ही हम भीगने के लिए रख देंगे। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन और पैन के अंदर हम ले लेंगे अनार के दाने। तो अनार के दाने कितने लेने हैं, आपको जितना सिरप बनाना है आप ले सकते हो। तो यहाँ पे आपको मैं मेज़रमेंट बता रही हूँ, इसीलिए मैंने एक कटोरी भर के लिए हैं। आप अगर ज़्यादा बनाना चाहते हो तो ज़्यादा भी ले सकते हो। तो घर पे रखी हुई कोई भी कटोरी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी अनार के दाने लिए हैं और आधी कटोरी भर के मैंने ले ली है चीनी और पंद्रह से बीस मैंने ले लिए हैं पुदीने के पत्ते। और यहाँ पे एक कटोरी भर के हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। तो आपको मेज़रमेंट समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को हमें ऑन कर देना है और मीडियम फ्लेम पे इसे हमें पकने के लिए रख देना है। तो इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए इसे हमें छोड़ देना है बॉईल होने के लिए। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट में अनार के दाने अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और इसका कलर भी अच्छा आ गया है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। और अब ये जो मिक्सचर हमने बनाया है उसे डाल देंगे एक छलनी के अंदर और स्पैचुला से इसे हमें मैश करते हुए सारा जो जूस है हमें निकाल लेना है इसके अंदर। तो इस तरह से आप स्पैचुला से इसे दबाओगे, मैश करोगे तो जो सारा मिक्सचर है, सारा जूस है बाहर आ जाएगा। ये बहुत ही इजी प्रोसेस है, फटाफट से ये हो जाता है। चलिए अब सारा जूस ऑलमोस्ट निकल गया है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ थोड़ा सा पानी।
थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और फिर से उसे मैश करेंगे, क्योंकि कुछ भी इसके अंदर बाकी ना रहे, सारा जो कस है, इसका जूस है, हम निकाल लें। इसीलिए इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और इसे मैश करना है। तो ये देखिए, सारा जूस मैंने निकाल लिया है। चलिए, अब इसके अंदर हम डाल देते हैं फूड कलर। तो यहाँ पे मेरे पास पिंक कलर का एडिबल फूड कलर है, तो इसके अंदर मैंने दो से तीन ड्रॉप डाले हैं, क्योंकि इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आपके पास इस तरह का फूड कलर है तो आप डालिए, अदरवाइज इसे आप स्किप भी कर सकते हो। चलिए, अब फूड कलर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए, हमारा सिरप एकदम रेडी है। चलिए, अब इसे निकाल लेते हैं एक बोल में, मतलब कि थोड़ा सा सिरप हम एक छोटे से बोल में निकाल लेंगे, क्योंकि हमें इससे दो recipe बनानी है। तो थोड़ा सा सिरप मैंने निकाल लिया है और जो बाकी बचा सिरप है इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। और अब इसे हमें टेस्ट करना है। आपको अगर लगे कि सिरप थोड़ा सा ज़्यादा स्वीट है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हो। चलिए अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा नींबू का रस। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे बना सकते हो। कुछ भी आपको कम ज़्यादा लगे, मतलब कि चाट मसाला या फिर नमक या फिर नींबू का रस, आप इसके अंदर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। चलिए सब कुछ मैंने मिक्स कर लिया है और टेस्ट भी कर लिया है, सब कुछ एकदम परफेक्ट है। चलिए अब इसे भर लेते हैं इस तरह के मोल्ड में। तो मेरे पास ये पॉप्सिकल्स के मोल्ड है, तो इसे मैंने इसके अंदर भर दिया है। अगर आपके पास इस तरह के मोल्ड्स नहीं हैं तो आप इसे पेपर कप में भी जमा सकते हो। चलिए सारे मोल्ड्स मैंने फिल कर लिए हैं और अब इसके ऊपर लगा देते हैं एक पॉलीथीन रैप। अगर आपके पास इस तरह का रैप नहीं है तो आप इसे पॉलीथीन जो बैग आती है उससे भी आप इसे कवर कर सकते हो। चलिए इसे मैंने कवर कर लिया है और अब सीज़र की हेल्प से मैंने इसके अंदर छेद कर लिए हैं और इस तरह के जो स्टिक्स हैं इसके अंदर मैंने लगा लिए हैं। आइसक्रीम के जो स्टिक आते हैं हम घर पे लाके खाते हैं, वो अगर आपके पास है तो वो भी आप इसके अंदर लगा सकते हो। चलिए अब इसे रख देते हैं फ्रीज़र में जमने के लिए। तो इसे जमने में पाँच से छः घंटे लगेंगे, तो मैंने इसे रख दिया है फ्रीज़र में जमने के लिए। तब तक हम दूसरी recipe बना लेते हैं, मतलब कि दूसरी ड्रिंक बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच भर के सब्जा के बीज ले लिए हैं, यानी कि चिया सीड्स ले लिए हैं और इसके अंदर डाल दिया है सिरप जो हमने निकाल के रखा था और चाट मसाला, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा नींबू। और अब इसके अंदर डाल देंगे पानी। आप इसके अंदर सोडा भी डाल सकते हो और लास्ट में इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से आइस क्यूब और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर मैंने डाल दिया है एक पुदीना का पत्ता ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे और एक नींबू मैंने स्लाइस कट करके इसके ऊपर लगा लिया है। तो ये लीजिए, हमारा ड्रिंक भी एकदम रेडी है। देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है और इसका टेस्ट तो बहुत ही अमेजिंग था। आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही पसंद आएगा और मुझे कमेंट करके भी बताना कि आपको ये ड्रिंक कैसा लगा। तो आपने देखा कि हमने घर पे ही एक फ्रूट से एक हेल्दी ड्रिंक तैयार कर लिया है जो बच्चों और बड़ों सबको बहुत ही पसंद आता है। तो ये देखिए, रुद्र को मैंने टेस्ट करवाया तो उसे तो बहुत ही अच्छा लगा, वो पूरा पी गया। उसने क्रिशा को और मुझे बिल्कुल भी टच करने नहीं दिया है, थोड़ा सा ही हमने टेस्ट किया है, बाकी सारा उसने फिनिश कर लिया है।
चलिए, यहाँ पे पाँच से छः घंटे हो गए हैं और यहाँ पे हमारी जो पॉप्सिकल्स है वो भी एकदम रेडी है जम के। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। इसे हमें डायरेक्ट नहीं निकालना है, इसके ऊपर इस तरह आप हाथ रगड़ सकते हो। अगर आप इस तरह नहीं करना चाहते हो तो आप क्या करिएगा, एक रूम टेम्परेचर वाला पानी एक बोल में या फिर कोई ग्लास में ले लीजिएगा और ये जो मोल्ड है इसे इसके अंदर, पानी के अंदर आधे मिनट के लिए हमें रख लेना है। तो इजीली हमारा पॉप्सिकल इस तरह निकल आएगा। तो आप देख सकते हो कि एकदम परफेक्टली हमारा पॉप्सिकल निकल के आ गया है। टेस्ट में बहुत ही बढ़िया है और देखने में भी बहुत ही बढ़िया है। तो इस तरह मैंने सारे पॉप्सिकल्स निकाल लिए हैं, एकदम हेल्दी एकदम Tasty पॉप्सिकल्स बन के रेडी है। तो आप भी इस summer में ये वाली recipe ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो अगर recipe पसंद आई है तो please like कीजिए एंड सब्सक्राइब भी। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।